ये पार्ट फाइव हम स्टार्ट कर रहे हैं। अम्मा सिर हिलाती हिलाती मैहर के साथ हो ली, पर आँखों में जैसे वर्षों पीछे घूम गई। ऐसे ही एक दिन वह मैहर को अपने बेटे के पास छोड़कर आई थी। वह अंदर जाती थी, बाहर आती थी, पर इस घर की मालकिन थी। पीछे और पीछे, इधर देखना, इधर एक मोटिवेशन है, मतलब कुछ अच्छा बात है, वो ध्यान से सुनना। पीछे और पीछे बाजे गाजे के साथ उसका अपना डोला इस घर के सामने आ खड़ा हुआ। गहनों की छनकार करती वह नीचे उतरी, घूंघट की ओट से मुस्कुराती नीचे झुकती और पति की भू बूढ़ी फूड़ी बूढ़ी फूफी बूढ़ी फूफी फूफी यानी बुआ से आशीर्वाद पाती। दादी अम्मा को उबकते देख बड़ी बेटी हिल हिलाकर कहने लगी, उठो अम्मा, जा जाकर सो रहो, यहाँ तो सभी देर तक हँसी ठट्ठा होता रहेगा। दादी अम्मा झपी झपी आँखों से पोती की देख पोती की देखती हैं और झुकती कमर पर हाथ रखकर अपने कमरे की ओर लौट जाती हैं। उस दिन अपनी चारपाई पर लेटकर दादी अम्मा सोई नहीं। आँखों में ना ऊँघ थी ना नींद थी। एक दिन वह भी दुल्हन बनी थी। बूढ़ी काफ़ी बूढ़ी फूफी ने सजाकर उसे भी पति के पास भेजा था। तब क्या उसने यह कठोरती देखी थी? ब्याह के बाद वर्षों तक उसने जैसा यह जाना ही नहीं कि फूफी दिन भर काम करने के बाद रात को यहाँ सोती है। आँखें मूंद जाने पर पहले जब फूफी बीमार हुई थी तो दादी अम्मा ने कुलीन बहू की तरह उसकी सेवा करते करते पहली बार यह जाना था कि घर में इतने कमरे होते हुए भी फूफी इस पिछवाड़े में अपने अंतिम दिन काट गई। पर यह देखकर जानकर उसे आश्चर्य नहीं हुआ था। घर के पिछवाड़े में पड़ी फूफी की देह छादर पेड़ के पुराने तेन की तरह लगती थी। छादर पेड़ छादर पेड़ एक इस तरह का पेड़ रखता है, मतलब इतना कमज़ोर पेड़ रहता है कि उसकी जो एक डाल हम लोग तोड़ेंगे ना, तुरंत तोड़ जाएगी। जिसके पत्तों की छां उसे अलग उससे परे पर फैली हुई थी।
आज तो दादी अम्मा स्वयं फूफी बनकर इस कोठरी में पड़ी थी। मतलब देखो, इस स्टोरी का मतलब है, जैसा करोगे वैसा भरोगे। पड़ी थी। वह के कोल कोलाहल से निकलकर जब दादा थक कर अपनी चारपाई पर लेटे तो एक लंबा चैन सा सांस लेकर बोले, क्या सो गई हो? इस बार की रौनक लेन देन तो मझले और बड़े बेटे के ब्याह को भी पार कर गई। समधियों का बड़ा घर ठहरा। दादी अम्मा लेन देन की बात पर कुछ कहना चाहते हुए भी नहीं बोली, चुपचाप पड़ी रही। दादा सो गए, आवाज़ धीमी हो गई। बरामदे में मैहर का रोबीला स्वर नौकर चाकरों को सुबह के लिए आज्ञाएँ देखकर मौन हो गया। रोबीला स्वर मीन्स एकदम कठोरता, डेंजर, हाँ, और उसका सैडनेस भी होता है। हो गया। दादी अम्मा पड़ी रही और पतली नींद से घिरी आँखों आँखों से नए पुराने चित्र देखती रही। एकता एकाएक करवट लेते लेते दो चार कदम उठाए और दादा की चारपाई के पास आ खड़ी हुई। झुककर कुछ क्षण तक दादा की ओर देखती रही। दादा नींद में बेखबर थे और दादी जैसे कोई पुरानी पहचान कर रही थी। खड़े खड़े कितने पल बीत गए, क्या दादी ने दादा को पहचाना नहीं? चेहरा उसके पति का है, पर दादी को इस चेहरे को चेहरे को नहीं, चेहरे के नीचे पति को देखना चाहते हैं। उसे बिछड़े गए वर्षों में से वापस लौटना लेना चाहती है। सिरहाने पर पड़ा दादा का सिर बिल्कुल सफ़ेद था, बंद आँखें थे, लगी झुंझ झुर्रियाँ ही झुर्रियाँ थी। एक सूखी बाह कंबल पर सिकुड़ी सी पड़ी थी। यह नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ तो नहीं। दादी अम्मा जैसे सोते सोते जग पड़ी थी, वैसे ही इस भूले भटके भंवर में से ऊपर नीचे होती चारपाई जा पड़ी। मतलब ऐसे भटकते भटकते देखते देखते वापस से अपनी चारपाई यानी खटिया में जाके पड़ गई। उस दिन सुबह उठकर जब दादी अम्मा ने दादा को बाहर जाते देखा तो लगा कि रात भर की भटकी भटकी तस्वीरों में से कोई भी तस्वीर उनकी नहीं थी। वह इस सूखी देह और झुके कंधे में से किसे ढूंढ रही थी। दादी अम्मा चारपाई की बाहों से उठ और लेट गई, उठी और लेट गई, मतलब उठते ही वापस लेट गई। अब तो इतनी सी दिनचर्या शेष रह गई है। बीच बीच में कभी उठकर बहुओं के कमरों की ओर जाती तो लड़ झगड़ कर लौट आती। कैसे हैं उसके पोते जो उम्र के रंग में भी किसी की बात नहीं सोचते, किसी की ओर नहीं देखते। बहू और बेटों उन्हें भी कहाँ फुर्सत है। मेहर तो कुछ न कुछ कहकर चोट करने करने से भी नहीं चूकती। लड़ने को तो दादी भी कम नहीं, पर अब तीखा तेज बोलने लेने पर लेने पर जैसे थक कर चूर चूर हो जाती, मतलब ज़्यादा झगड़ा करने पर थक सी जाती। बोलती है, बोलने बिना रह नहीं पाती, पर बाद में घंटों बैठी सोचती रहती है कि वह क्यों उसने माथा माथा लगी है, मतलब उसने क्यों फालतू का इसमें गिरी है, जिन्हें उसकी परवाह नहीं। मेहर की तो अब चाल ढाल ही बदल गई, अब वह उसकी बहू नहीं, तीन बहुओं की सास है। मतलब वो बोली जब वो बहू थी तब मेरी बहू थी, लेकिन अब वो मेरी बहू नहीं है, वो अब तीन बहुओं की सास है। ठहरी हुई गंभीरता से घर का शासन चलाती है। दादी अम्मा का बेटा अब अधिक दौड़ धूप नहीं करता। देख रेख से अधिक अब बहुओं द्वारा ससुर का आदर मान ही अधिक होता है। कभी अंदर बाहर आते जाते अम्मा मिल जाती तो झुककर बेटा माँ को प्रणाम अवश्य करता। लेकिन देखो बेटे पे इतनी इज्जत थी, माँ कभी भी मिलती आते जाते तो झुककर प्रणाम ज़रूर करता। दादी अम्मा गर्दन हिलाते हिलाते आशीर्वाद देती, जियो बेटा जियो। <laughs> इससे ये मिलता है कि माँ हमें से कितनी भी गुस्सा हो, लेकिन एंड में वो बोलेगी जियो बेटा जियो, हमेशा खुश रहो। कभी मैहर की जली कटी बातें सोच बेटे पर क्रोध और अभिमान कर, करके करने को मन होता है, पर बेटे को पास देकर दादी अम्मा सब भूल जाती है। ममता भरी पुरानी आंखों से निहार कर बार बार आशीर्वाद बरस बरसाती चली जाती है। सुख पाओ भगवान बड़ी उम्र दे। कितनी गंभीर और शीलवान है उसका बेटा, ये तो उसका ना पोते को ही दिखा देखो, कभी झुककर दादा के पाँव तक नहीं छूते, आखिर माँ का असर कैसे जाएगा। इन दिनों बहू की बात सोचते ही दादी अम्मा को लगता है कि अब मेहर उसके बेटे में नहीं, अपने बेटों में लगी रहती है। दादी अम्मा को वह दिन भूल जाते हैं जब बेटे के ब्याह के बाद बहू बेटे से के लाड़ चाव में उसे पति के खान पीने की सुध तक न रहती थी और जब लाख लाख शुक्र करने पर पहली बार मेहर की गोद भरने वाली थी तो दादी अम्मा ने आकर दादा से कहा था, बहू के लिए अब यह कमरा खाली करना होगा, हम लोग फूफी के कमरे में जा जा रहेंगे। दादा ने एक भरपूर नज़रों से दादी अम्मा की ओर देखा था, जैसे वह बीत गए वर्षों वर्षों को अपनी दृष्टि से टटोलना चाहते हो। फिर सिर पर हाथ फेरते फेरते कहा था, क्या बेटा वाला कमरा बहू के लिए ठीक नहीं? नायक क्यों क्यों यह सब कुछ उल्टा सीधा करवाती हो? तो ये मैं आ, मतलब अगर आपको ये थोड़ा सा बोरिंग लग रहा हो तो कोई नहीं, बीच बीच में स्पीक कर सकते हो, लेकिन एक एक वर्ड इसमें इंपॉर्टेंट है इसलिए, और ये स्टोरी भी कुछ मोटिवेशन है इसलिए मैं आपको अच्छी तरह से समझा रहा हूँ। और ये वाली वीडियो थोड़ी बड़ी जाएगी, इसके बाद देखते हैं हम कितने पार्ट बनाएंगे, ठीक है। दादी अम्मा ने हाथ हिलाकर कहा, ओहो तुम समझोगे भी, बेटे के कमरे में बहू को रखूंगी तो बेटा कहाँ जाएगा? उलटते सीधे फिक्र तुम क्यों करते हो, मैं सब ठीक कर लूँगी। और पत्नी के चले जाने पर दादा बहुत देर देर भारी मन में सोचते रहे कि जिन वर्षों का बिताना उन्हें आज तक नहीं था, उन्हीं पर पत्नी की आशा विराम बनकर आज खड़ी हो गई है। आज सचमुच ही उसे उलटफेर की परवाह नहीं है। इस कमरे में बड़ी फूफी दुल्हा उन उनकी दुल्हनी को छोड़ गई थी, दुल्हीन को छोड़ गई। दुल्हन मीन्स जो उनकी बहू रहती है। उस कमरे को छोड़कर आज वह फूफी के कमरे में जा रही थी। क्षण भर के लिए, केवल क्षण भर के लिए उन्हें बेटे के बेटे से ईर्ष्या हुई और उदासीनता में बदल गई। और पहली रात जब वह फूफी के कमरे में सोए तो पत्नी बहुत बहू के पास नहीं लेटी थी। कुछ देर प्रतीक्षा करने के बाद उनकी पलकें झपकी तो उन्हें लगा कि उनके पास पत्नी पत्नी की नहीं, फूफी का हाथ है। दूसरे दिन मैहर की गोद भरी थी, बेटा हुआ था। घर की मालकिन पति की बात जानने के लिए बहुत अधिक व्यस्त थी। कुछ दिन से दादी अम्मा का जी अच्छा नहीं। दादा देखते हैं, पर बुढ़ापे की बीमारियाँ से कोई दूसरी बीमारी बड़ी नहीं होती। तो कौन सी बीमारी है जिसे दुनिया में बड़ी नहीं होती? तो बुढ़ापे की बीमारियाँ से कोई दूसरी बड़ी बीमारी नहीं होती। दादी अम्मा बार बार करवट बदलती और फिर कुछ कुछ देर के लिए हाफ कर पड़ी रह जाती। दो एक दिन से वह रसोई घर की ओर भी नहीं आई, जहाँ मैहर का अधिप्यात रहते हुए भी वह कुछ न कुछ नौकरों को सुन, सुनाने में चूकती नहीं है। आज दादी को न देखकर छोटी बेटी हंसकर मझली भाभी से बोली, भाभी, दादी अम्मा के पास अब शायद कोई लड़ने झगड़ने की बात नहीं रह गई है, नहीं तो अब तक कई बार चक्कर लगाती। दोपहर को नौकर जब अम्मा से, अम्मा के यहाँ से अनछुई थाली उठा लाया तो मैहर का माथा ठनका। माथा ठनक यानी दिमाग सटक गया, उसका मतलब ब्रेन वो हो गया। तो अम्मा के पास जाकर बोली, अम्मा कुछ खा लिया होता क्या आ, क्या जी अच्छा नहीं है? तो अच्छा नहीं है। वीडियो अगर आपको यहाँ पसंद आई तो हम इसका पार्ट सिक्स अब बनाते हैं, पार्ट सिक्स भी अपलोड करते हैं और मिलते हैं आपको पार्ट सिक्स में।